नमस्कार, मैं निशा, आप देख रहे हैं big news. आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर। banka जिले के amarpur थाने में पदस्थापित पुलिस इंस्पेक्टर वकील प्रसाद यादव एवं प्रभारी थाना अध्यक्ष रामाश्रय प्रसाद के द्वारा चलाई गई छापेमारी अभियान के तहत अवैध मास्केट के साथ एक युवक को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार युवक क्षेत्र के कठैल गांव निवासी सुजीत कुमार बताया गया। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार गुप्त सूचना मिली कि कठैल गांव में अवैध हथियार के साथ एक युवक उत्पात मचा रहा है। सूचना मिलते ही छापेमारी अभियान चलाते हुए युवक को मास्केट के साथ गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार युवक से आवश्यक पूछताछ के बाद न्यायिक हिरासत में banka भेज दिया गया है। छापेमारी अभियान में सहायक अवर निरीक्षक कपिल देव यादव, जमशेद खान समेत अन्य पुलिसकर्मी उपस्थित थे। स्थानीय प्रशासन की लापरवाही का नतीजा आज फिर एक परिवार को भुगतना पड़ गया। मुख्य समस्या का कारण यहां पर मुख्य सड़क मार्ग पर कई सारे ऑटो चालक द्वारा अपनी ऑटो को खड़ी कर लंबे समय तक सवारी का इंतजार करते रहते हैं एवं Bounsi भागलपुर हंसटिया मुख्य मार्ग होने के कारण सड़क पर हजारों की संख्या में दिन रात ट्रक से लेकर छोटी बड़ी गाड़ी चलती रहती है और साथ ही Bounsi का मुख्य बाजार होने के कारण काफी भीड़ होती है और सड़क पर ऑटो लगे रहने के कारण दुर्घटना हो जाती है और स्थानीय पुलिस प्रशासन अपनी घोर लापरवाही का प्रदर्शन करने में लगी हुई है। इससे पूर्व भी Bounsi मेन चक पर ऐसी कई घटना घट चुकी है, फिर भी प्रशासन मस्त चैन की नींद में सोई है। आज जब गोड्डा जिले के मुचैरा गांव निवासी महिला बीबी अंगूरी अपने दो वर्षीय पुत्र दानिश और उन्नीस वर्षीय पुत्री बीबी नूरजहां के साथ अपने भैंसुर के बेटे के बाइक पर बैठकर Bounsi थाना क्षेत्र के स्थित कैरी गांव में चादर चढ़ाने जा रही थी। इसी क्रम में Bounsi के बजरंगबली मंदिर के पास सड़क पर खड़ा एक ऑटो अचानक अपने पीछे का भाग चमकाने के कारण बाइक अनियंत्रित हो गया, जिसके कारण पीछे से गैस सिलेंडर भारी एक ट्रक आ रही थी और बाइक को पीछे से कुचल दिया, जिसके बाद बाइक पर बैठी उन्नीस वर्षीय बीबी नूरजहां और दो वर्षीय दानिश की मौत घटनास्थल पर ही हो गई। घटना के बाद ट्रक ड्राइवर अपनी गाड़ी छोड़कर भाग गया। घटना की सूचना मिलते ही Bounsi थाना प्रभारी राजकिशोर सिंह अपने दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचकर मामले की तफ्तीश करने में जुट गए हैं। साथ ही इस घटना में गुस्साए लोगों ने दुमका भागलपुर मुख्य सड़क को थोड़ी देर के लिए जाम भी कर दिया था। banka जिले के amarpur थाना क्षेत्र के मेघुआ बाछनी गांव में आपसी विवाद को लेकर एक युवक को गोली मारकर जख्मी कर देने का मामला सामने आया है। जख्मी पवन मंडल का प्राथमिक उपचार स्थानीय रेफरल अस्पताल में डॉक्टर मुकेश कुमार के द्वारा किया गया। वहीं जख्मी की गंभीर स्थिति को देखते हुए बेहतर इलाज के लिए मायागंज भागलपुर रेफर कर दिया। मामले को लेकर जख्मी ने बताया कि आपसी विवाद को लेकर पंचायत के मुखिया मुन्नी देवी का पुत्र धर्मेंद्र मंडल, देवराज मंडल एवं इनके मामा बमबम मंडल ने जान मारने की नीयत से मुझ पर गोली चला दी। हालांकि गोली मेरे पैर में लगी, जिस कारण मेरी जान बच गई।
वहीं पंचायत के मुखिया मुन्नी देवी ने बताया कि पूर्व में उक्त युवक एवं इनके परिजनों ने मेरे पति की गोली मारकर हत्या कर दी थी, जिसमें जख्मी के पिता सीताराम चौहान समेत तीन लोग सलाखों के पीछे हैं। मेरे पुत्र को बदनाम करने का साजिश रच रहे हैं। वहीं पंचायत में जल नल योजना के तहत दिए गए राशि का उपयोग नहीं किया गया था, जिस पर बी पी आर ओ ने बैठक कर वैसे वार्ड सचिव एवं क्रियान्वयन समिति पर सर्टिफिकेट केस करने का निर्देश दिया गया था, जिसे युवक स्वयं अपने पैर में गोली मार मेरे पुत्र व रिश्तेदारों को झूठे केस में फंसाने का षड्यंत्र रच रहे हैं। मौके पर प्रभारी थाना अध्यक्ष रामाश्रय प्रसाद ने बताया कि जख्मी के द्वारा कोई आवेदन नहीं दी गई है, आवेदन मिलने पर कार्रवाई की जाएगी।
क्या चीज़ से मारा है ये?
गोली से।
मार मारने का कारण?
मारने का कारण यही कि उससे उसका उसका पापा जो मरा था ना, तो इसीलिए हमको फंसाया था, उसका बदला लेना चाह रहा है।
banka के Belhar गांव में चावल तैयार करने के दौरान मशीन में फंसकर एक महिला की मौत हो गई। मृतक महिला की पहचान पैंतालीस वर्षीय मीरा देवी के रूप में की गई है। मामला Belhar के घोड़गड़ा गांव का है, जहां महिला मशीन में चावल तैयार करवा रही थी। इसी दौरान महिला का साड़ी मशीन में फंस गई और मशीन में लगे फीता महिला को खींच लिया, जिसके कारण महिला मीरा देवी की मौत हो गई। मृत महिला के पति उपेंद्र यादव ने बताया कि उनकी पत्नी गांव के ही सुरेश यादव के ठेला ट्रॉली पर घर के सामने धान मशीन से धान की कुटाई कर चावल तैयार करवा रही थी। इसी क्रम में उनकी साड़ी मशीन के फीता में फंस गई, जिससे वह मशीन के चपेट में आने से घायल हो गई। आनन फानन में ग्रामीणों के सहयोग से उन्हें Belhar पी एच सी में भर्ती करवाया गया, जहां डॉक्टरों ने मीरा देवी को मृत घोषित कर दिया। Belhar पुलिस ने सबको अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए banka भेज दिया है। थाना अध्यक्ष विनोद कुमार ने बताया कि मृत महिला के पति ने लिखित आवेदन दिया है कि इसमें किसी का कोई दोष नहीं है। इधर महिला की मौत के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल देखा गया। banka जिले के बेला टिकरपुर गांव में बच्चे के खेल के विवाद में जमकर मारपीट की घटना घटी। इस घटना में एक ओर से दस व्यक्ति जख्मी हो गया, जबकि दूसरे पक्ष से दो लोग जख्मी हुए। जानकारी के मुताबिक जीतारपुर गांव के मुनेश्वर यादव के बेटे व बेला टिकर गांव के सुचेश्वर यादव के बेटे के बीच कुछ दिन पहले मारपीट की घटना घटी थी। इसी विवाद को तूल दे दिया गया। इस बीच जीतापुर के एक युवक ने बेला टिकर के युवक से साइकिल मेला जाने के लिए मांगा था, जिस पर युवक ने मारपीट करना शुरू कर दिया। जब ग्रामीणों बचाने दौड़े तो जीतारपुर के मनु यादव ने सभी को लाठी डंडे से मारना शुरू कर दिया। मारपीट की इस घटना में उपेंद्र मंडल, उत्तम मंडल, सुमित मंडल, विजय मांझी, मनोज मंडल, नितेश मंडल, देवेंद्र मंडल, सोहन कापरे सहित अन्य लोग बुरी तरह जख्मी हो गए और इसी बीच दोनों गांव के लोग इकट्ठा होकर मारपीट की योजना बनाने लगे। ग्रामीणों की सूचना पर सी ग्रामीणों की सूचना पर सी ओ सुजीत कुमार व थाना अध्यक्ष सुबोध राव घटनास्थल पर पहुंचकर दोनों गांव के ग्रामीणों के साथ बैठकर सभी को शांत कराया। इधर सभी जख्मी का इलाज सदर अस्पताल में किया गया। गंभीर हालत में चार लोगों को बेहतर इलाज के लिए भागलपुर मायगंज रेफर कर दिया गया था। थाना अध्यक्ष ने बताया कि दोनों पक्ष ने आवेदन दिया है, पुलिस कार्रवाई कर रही है।
जिले के amarpur banka मुख्य मार्ग पर कुंडा पुल के समीप हुई सड़क दुर्घटना में एक युवक बुरी तरीके से जख्मी हो गया। स्थानीय लोगों ने इसकी सूचना amarpur अस्पताल में दिया, जहां से एम्बुलेंस के द्वारा जख्मी को इलाज के लिए अस्पताल लाया गया। अस्पताल में पदस्थापित डॉक्टर ज्योति भारती के द्वारा जख्मी Sambhuganj थाना क्षेत्र के मिर्जापुर गांव निवासी शेखर कुमार का प्राथमिक उपचार कर गंभीर स्थिति को देखते हुए बेहतर इलाज के लिए भागलपुर मायगंज रेफर कर दिया। अस्पताल परिसर में जख्मी ने बताया कि आवश्यक कार्य के लिए अपनी बाइक पर सवार होकर banka गया था, जहां से वापसी के क्रम में कुंडा पुल के समीप सामने से आ रही वाहन से बचने के लिए बाइक को साइड करने के क्रम में बाइक अनियंत्रित होकर गड्ढे में पलट गया। वहीं जख्मी का इलाज कर रहे डॉक्टरों ने जख्मी की स्थिति चिंताजनक बताई है। amarpur प्रोन्नत मध्य विद्यालय में छात्रों की समेकित विकास के लिए गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के साथ उन्नयन नवोदय परीक्षा की तैयारियों के लिए विषय कक्षा का शुभारंभ किया गया। इस अवसर पर उन्नयन नवोदय के जिला संभाग प्रभारी कुंदन बिहारी, बी डी ओ राकेश कुमार, प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी शिव नारायण ठाकुर, प्रखंड पंचायती राज पदाधिकारी हिमांशु शेखर उपस्थित थे। मौके पर उपस्थित शिक्षकों ने उपस्थित अधिकारियों को बुके देकर सम्मानित किया। इस अवसर पर जिला संभाग के प्रभारी ने बताया, विगत दिनों नवोदय की हुई परीक्षा में सफल तीस छात्रों को इस विद्यालय में तीन माह तक नवोदय की तैयारी कराई जा रही है, जिसका प्रत्येक सप्ताह जांच परीक्षा लिया जाएगा। तीन माह के बाद सारे बच्चों का नवोदय की फाइनल परीक्षा होगी। सफल छात्र नवोदय स्कूल में पढ़ाई करेंगे। इस मौके पर प्रधानाध्यापक मनोज कुमार मधुकर, वेदानंद सुमन समेत अन्य अधिकारी मौजूद थे।